So hi everyone, this is Prayush. तो मेरे पास है 26th August की सेकंड शिफ्ट के बहुत सारे फीडबैक आए। इस बार थोड़ा सा मिक्स्ड रिएक्शन आया स्टूडेंट्स का। मैक्सिमम स्टूडेंट्स यही कह रहे हैं भैया पेपर मॉडरेट टाइप का था, कुछ कह रहे हैं भैया ईजी टू मॉडरेट था, कुछ कह रहे हैं ईजी मॉडरेट टू हार्ड था। ठीक है, तो मैं तो कहूँगा यार ओवरऑल पेपर आपका मॉडरेट ही मैं कहूँगा। ठीक है, बात करी जाए यार CHEMISTRY की, तो CHEMISTRY में यार आपका जैसा मतलब N C E R T based paper आ रहा था वैसा आ ही रहा है। ठीक है, जो आपके CHEMISTRY इन एवरीडे लाइफ हो गए हैं और मेटलर्जी वगैरह हो गए, उन सबसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इन सारे चैप्टर्स को छोड़ के मत जाना भाई, रिवाइज़ कर लेना। मेरे Short Notes आपको Telegram चैनल पे मिल जाएंगे, लास्ट टाइम पे रिवीजन के लिए वो बेस्ट है, वहाँ से जाके आप रिवाइज़ कर सकते हो इन सब छोटे मोटे चैप्टर्स को तो खासकर। ठीक है, आ जाते हैं यार अपनी फिजिक्स पे। तो फिजिक्स अगेन वॉज मतलब मॉडरेट के आसपास कहेंगे फिजिक्स को। ठीक है, मतलब मॉडरेट, ईजी टू मॉडरेट भी कह सकते हैं या फिर मॉडरेट टू हार्ड भी कह सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स मॉडरेट टू हार्ड कह रहे थे। ठीक है, बट ओवरऑल मतलब जैसे अभी तक आ रहे थे वैसे ही थे। कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस भी थे यार इस बार, मुझे ऐसा स्टूडेंट्स ने फीडबैक दिया, कुछ क्वेश्चंस थे जिसमें आपको थोड़ा ज़्यादा दिमाग का <laughs> यूज़ करना पड़ रहा था। ठीक है, अब बात कर लीजिए यार फिजिक्स में एक चीज़ जो ट्रेंड दिख रहा है कि यार ट्वेल्थ वाला जो पोर्शन था ना वो मेजो वो ज़्यादा पूछा जा रहा है, मेजॉरिटी मतलब ट्वेल्थ वाले चैप्टर्स की है, वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, आपका ई एम आई हो गया, ए सी हो गया, सेमीकंडक्टर मतलब पूरा मॉडर्न फिजिक्स हो गया, मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म वाला चैप्टर हो गया, तो इन सारे चैप्टर से यार क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं। ठीक है, तो इन सारे चैप्टर्स के फार्मूला वगैरह अच्छे से कर लेना आने वाले शिफ्ट वाले स्टूडेंट्स। और बात करी जाए मैथ्स, तो मैथ्स के तो क्या ही कहने, मैथ्स लेंदी भी थी। अब लेंदी की वजह से यार देखो मैथ्स होती मॉडरेट है, बट लेंदी होने की वजह से यार टफ वाली कैटेगरी में वो चली जाती है। ठीक है, अगेन यार जितने भी आपके थ्री डी वगैरह हो गए हैं और सीक्वेंस एंड सीरीज़ हो गए हैं, vector and three D, sequence and series, matrix और मैथमेटिकल रीजनिंग, इन सबसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो भाई फार्मूला वगैरह सबके अच्छे से करके जाना। ठीक है, और कैलकुलेशन के लिए तैयार रहना मैथ्स में, है ना, लंबी कैलकुलेशन आएंगी मैथ्स में, वहाँ से पीछा नहीं छूटेगा आपका। ठीक है, all the best to everyone यार जिनका आने वाली शिफ्ट में पेपर है।